पढ़ती हूँ। बहुत छोटे में गीत वो लिखा था। उनके शब्द उनकी शैली पर ना जाकर आप केवल मेरे भावों पर जाएँ, उस कहानी पर जाएँ जो कहानी मैं आपके बीच रखती हूँ।
स्वागत है बेटा।
एक आठ साल का बेटा जिसके पिता शहीद हो जाते हैं। मैं श्रृंगार का, क्योंकि अब माहौल नहीं है और मैं श्रृंगार से अच्छा है मैं ये सुनाऊं, सुनिएगा। जिसके पिता शहीद हो जाते हैं वो बेटा ये नहीं जानता कि उसके पिता अब लौटकर कभी वापस नहीं आएँगे। अपनी माँ से पिता के वापस ना आने के बारे में प्रश्न करता है। माँ के पास कोई उत्तर नहीं होता। बेटा उस माँ से क्या कहता है, माँ किस प्रकार मौन स्तब्ध आँगन में बैठी है। ये मेरी पूजा का गीत है, शहीद की वंदना का गीत है। मेरा मन है आप मेरे साथ इस पूजा में सम्मिलित हो और आपके बीच ये गीत रखती हूँ। सुनिएगा, दृश्य आपके सामने है, गीत मैं आपके बीच रखती हूँ।
स्वागत है।
चारों तरफ उजाला पर अंधेरी रात थी, चारों तरफ उजाला पर अंधेरी रात थी, जब वो हुआ शहीद उन दिनों की बात थी, जब वो हुआ शहीद उन दिनों की बात थी।
हम्म।
आँगन में बैठा बेटा माँ से पूछे बार बार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार।
बहुत अच्छे वाह वाह। वाह बेटा
आँगन में बैठा बेटा माँ से पूछे बार बार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार। बेटा ये नहीं जानता कि उसके पिता अब लौट कर कभी वापस नहीं आएँगे। दो तीन दिन से अपनी माँ की स्थिति को देख रहा होता है। माँ को देखकर अपनी माँ से क्या प्रश्न करता है। हिना को मैं बहुत बहुत साधुवाद देती हूँ, पहली बार उसने इस मंच पर अपना, अपनी प्रस्तुति दी और बहुत अच्छी प्रस्तुति दी। सुनिएगा, वो बेटा अपनी माँ को दो तीन दिन से देख रहा होता है और दो तीन दिन से देखकर अपनी माँ से क्या कहता है।
स्वागत है।
माँ क्यों न तूने आज भी बिंदिया लगाई है, माँ क्यों न तूने आज भी बिंदिया लगाई है, है दोनों हाथ खाली न मेहंदी रचाई है, है दोनों हाथ खाली न मेहंदी रचाई है, बिछिया भी नहीं पाँव में बिखरे से बाल है, बिछिया भी नहीं पाँव में बिखरे से बाल है, लगती थी कितनी प्यारी अब ये कैसा हाल है, लगती थी कितनी प्यारी अब ये कैसा हाल है, कुमकुम के बिना सूना सा लगता है श्रृंगार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार।
वाह। वाह। वाह वाह। आहा वाह वाह।
बेटा थोड़ी देर के लिए बाहर खेलने जाता है, अपने मित्रों के पिताओं द्वारा लाए हुए उपहारों को देखता है, उन गिफ्ट्स को देखता है और अपनी माँ के पास वापस आता है। उन्हें देखकर अपनी माँ से वही प्रश्न करता है। वो बेटा अपनी माँ से क्या कहता है, सुनिएगा।
स्वागत है।
किसी के पापा उसको नए कपड़े लाए हैं, किसी के पापा उसको नए कपड़े लाए हैं, मिठाइयाँ और साथ में पटाखे लाए हैं, वो भी तो नए शूज पहन खेलने आया, वो भी तो नए जूते पहन खेलने आया, पाप पाप कह के सबने मुझको चिढ़ाया, पाप पाप कह के सबने मुझको चिढ़ाया, अब तो बता दो क्यों है सूना आँगन घर द्वार।
वाह। बहुत अच्छे।
दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार? दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार? बेटा लगातार अपनी माँ से प्रश्न करता है, उसकी माँ उससे कुछ नहीं कहती तो वो अपनी माँ से खींच जाता है, रूठ जाता है। उनके दोनों हाथ पकड़ता है, उन्हें झकझोरता है, उनका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता है और वो बेटा अपनी माँ से क्या कहता है सुनिएगा। मैं इस सदन में जितने लोग उपस्थित हैं, आप सभी की संवेदनाओं को, आंसुओं को आमंत्रण देती हूँ। यदि एक भी आँसू छलका तो मेरे गीत की सार्थकता होगी।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे।
वो बेटा अपनी माँ से क्या कहता है सुनिएगा। दो दिन हुए हैं तूने कहानी न सुनाई, दो दिन हुए हैं तूने कहानी न सुनाई, हर बार की तरह न तूने खीर बनाई, हर बार की तरह न तूने खीर बनाई।
वाह।
आने दो पाप से मैं सारी बात कहूँगा, आने दो पाप से मैं सारी बात कहूँगा, तुमसे न बोलूँगा न तुम्हारी मैं सुनूँगा, तुमसे न बोलूँगा न तुम्हारी मैं सुनूँगा।
आहा वाह वाह वाह।
ऐसा क्या हुआ कि बताने से है इनकार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार, दीपावली पे क्यों न आए पापा अब की बार। और मित्रों, विडंबना देखिए कि पूछ ही रहा था बेटा जिस पिता के लिए, जुड़ने लगी थी लकड़ियाँ उसकी चिता के लिए। पूछ ही रहा था बेटा जिस पिता के लिए, जुड़ने लगी थी लकड़ियाँ उसकी चिता के लिए। पूछते पूछते वह हो गया निराश, जिस वक्त आँगन में आई उसके पिता की लाश। पूछते पूछते वह हो गया निराश, जिस वक्त आँगन में आई उसके पिता की लाश। बेटा थोड़ी देर उस लाश को देखता है, थोड़ी देर अपनी माँ को देखता है, पुनः उस लाश को देखता है, पुनः अपनी माँ को देखता है। गीत का अंतिम बंद और उस आठ साल के बेटे का प्रत्युत्तर जो वो उस लाश को देख करके अपनी माँ को देता है, आपके बीच रखती हूँ। यदि आपको लगता है कि उसे यही कहना चाहिए था तो आपके दोनों हाथ हवा में लहराएँ और उस तक आशीर्वाद पहुंचे। सुनिएगा, गीत का अंतिम बंद आपके बीच रखती हूँ। वो बेटा अपनी माँ से क्या कहता है। मत हो उदास माँ मुझे जवाब मिल गया, मत हो उदास माँ मुझे जवाब मिल गया, मकसद मिला जीने का ख्वाब मिल गया, मकसद मिला जीने का ख्वाब मिल गया, पापा का जो काम रह गया है अधूरा, पापा का जो काम रह गया है अधूरा, लड़ कर के देश के लिए करूँगा मैं पूरा, लड़ कर के देश के लिए करूँगा मैं पूरा, आशीर्वाद दो मकाम पूरा हो इस बार।
बहुत अच्छे। बहुत अच्छे वाह वाह। बहुत अच्छे वाह वाह वाह। बहुत वाह। बहुत अच्छे वाह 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 वाह।